उत्र प्रदेश पुलिस द्वारा पूरे प्रदेश में महा यातयात अभियान चला जा रहा है जिसके अंतर गत यातयात नियमों का पालन करने के लिए लगातर जागरुकता कारिक्रम आयोजित की जा रहे हैं साथ ही सभी जनता से अपील की जा रही है कि यातयात नियमों का पालन करें और दूसरों को भी जागरुक करने का काम करें मुरादबाद यातयात पुलिस और सामाजिक संस्थाओं के सहयोग से भी लगातार जागरुकता कारिक्रम आयोजित हो रहे हैं तो वहीं इसी संबन में मुरादबाद के अगवानपुर चौराहे पर सभी वाहन चालोकों को जागरुक करने के लिए काम किया गया जिसमें सामाजिक संस्थाओं के साथ शहर के बुध्धी जीवी भी मौजूद रहे परिवर्तन दिच्चेंज उस संस्था ने यातयात पुलिस वा आटियो मुरादबाद के साथ मिलकर अगवानपुर चौराहे पर यातयात माहा के अंतरगत सौ से अधिक वाहनों पर रिफलेक्टर लगा कर ट्राफिक नियमों वा कोहुरे में होने वाले सरक दुरगटनाओं क प्रती किया जागरुक इस जागरुकता अभियान में संस्था ने ट्राफिक नियमों का पालन करने वाले चुनहें तो लोगों को चौकलेट दे कर उनका धन्यवाद किया इस जागरुकता अभियान में मुख्या अथिति के रोप में आर्टियो इप्रणव झाजी यातयात पुलिस से टी आई पवन त्यागी एवा मसमस्त ट्राफिक पुलिस कर्मी समाज सेवियों में सरदार गुर्बिंदर सिंग जी उपस्थित रहे संस्था के तरफ से अध्यक्ष कपिल कुमार जी सहित संस्था के स्वयम सेवा कुआ पदादिकारी उपस्थित रहे आज अगवान को चौराहे पे विभिन ऐसे छोटे बडे वहनों पर रिप्लेक्टर लगाने का काम किया गया इन वहनों पर रिप्लेक्टर नहीं थे परपस यह था कि उन गाड़ियों को अंधेरे में या कोहरे के टाइम में सुरक्षित रखा जा सके है उस पे चलने वाले लोगों को सुरक्षित रखा जा सके है यह एक बहुत ही नूता और उत्तम प्रयास है मेरी शुब कामना है परिवर्तन के लिए कि वैसा प्रयास लगाता है जाड़ी रखा जाड़ी है संस्था के अध्यक्ष कपिल कुमार का ये कहना था कि समाज को जागरू करने के लिए समय समय परकारिकरम आयोजित होते हैं शहर के वभिन समस्याओं को उठाने के साथ और उसका समाधन करने के लिए हमारे संस्था काम करती है इस समय उतर प्रदेश पुलिस द्वारा यातयात माहा चलाय जा रहा है जिसके अंतरगत सभी को जागरुक करने के लिए प्रियास हो रहे हैं इसी समन्द में आज ये कारिकरम आयोजित किया गया था इसमें दो पईया वाहन भी है इसमें चार पईया वाहन भी है इसमें बड़े वाहन भी है उतेशे हैं कि जादर से जादर लोगों को जागरुक किया जाए कि जो कोहरे के वक्त जो दुर्वटनाय गटती है उसमें बहुत बड़ी कमी ज़ए वो रिफलेक्टर की कमी बाए जाती है पुरती हैलमेट का परियोग किया या फिर सीट वेल्ट का परियोग कि ऐसे सभी नागरिव का हमने अभी नंदन भी किया कि लगबक कितने वहानों के आज रिफलेक्टर लगाए गए में पचास साथ हमें ने ट्रक के और लगबक ऐसे ही हमारे पास में चालिस पचास सिक और सो से अधिक आजो को हमने और वह हमने चोटे बड़े वहानों पर इस कर आघको